आदमखोर बाघ और तेंदुए के आतंक से पूरे क्षेत्र में सनसनी है। खास तौर से गोला जो विधानसभा है, यानी Gola tehsil भी है, ब्लॉक भी है और विधानसभा भी है, उसके अंतर्गत जो भी गांव हैं उन गांवों में कहीं न कहीं जो ग्रामीण हैं, जो किसान हैं, वो पूरी तरह से खौफ में जी रहे हैं। किसी तरह का काम नहीं कर पा रहे हैं, ना वो पैदल आ जा पा रहे हैं, ना तो खेतों में जा पा रहे हैं। और खेतों में काम करने का मतलब है कि वो कफन बांध के काम कर रहे हैं, क्योंकि इस समय बाघ का जो ठिकाना है वो यही गन्ना का खेत बना हुआ। आप देख सकते हैं ना कि ये बड़े-बड़े जो गन्ने के जो खेत हैं, इनमें आराम से तेंदुआ और ये जो बाघ है वो घूमता रहता है और आए दिन ग्रामीण या जो मवेशी हैं उन पर हमला भी करता है। पिछले एक महीने में Gola विधानसभा के पूरे क्षेत्र में, और यहाँ पर देखिए गांव के लोग भी इकट्ठा हुए हैं। शायद एक लड़का यहीं पर दौड़ लगा रहा था और एक किसी बच्ची ने उसको देखा कि बाघ ने उसको हमला किया और उसको खींच के जंगल की ओर ले गया। हालांकि यहाँ पर वन विभाग की टीम आई, साथ में पुलिस भी थी, ड्रोन से सर्च किया गया, लेकिन ना ही कोई निशान मिले हैं और ना ही कुछ उसका सुराग मिला। वन विभाग की जो टीम थी वो उल्टे हाथ लौट गई। लेकिन ये जो ग्रामीण हैं, अब आप देखिए कि इनके चेहरों की क्या स्थिति है, चूंकि ये कई महीनों से आतंक है। एक समय आपने देखा कि बहराइच में भेड़ियों का खौफ था, अब यहाँ पर पूरी तरह से बाघ और तेंदुए का खौफ है। इन लोगों से जानना चाहेंगे, दादा क्या कहेंगे, इस पूरे क्षेत्र का क्या माहौल है? क्या आप लोग खुले में आराम से रह पा रहे हैं, काम कर पा रहे हैं?
नहीं पर कर पा रहे हैं काम।
हम्म, नहीं कर पा रहे हैं क्या कहेंगे भाई साहब, कैसे आप लोगों का जीवन बीत रहा है यहाँ पे?
जी।
अरे जीवन का बहुत जो है
बहुत दुर्लभ हो गया है।
हाँ, बहुत दुर्लभ है, खेत पात नहीं जा पा रहे हैं, बहुत परेशानी है।
नहीं, खेतों में खेतों में तो मौत टहल रही है, बात सही है कि जिस तरह से बाघ और ये जो तेंदुए हैं उनका ये सुरक्षित स्थान हो चुका है, तो ऐसे में किसान अगर खेती करने जाएगा तो वो सीधा मौत से टकराएगा, इसमें कोई दो राय नहीं। लेकिन किसान करे तो क्या करे, कुछ तो उसको करना है।
अब ये करना है, ये सरकार जाने क्या करना है, अब जनता के क्या कर सकती है, जो अधिकारी जाने कानून इसके जो है।
दादा ये बताइए, जो ये माहौल है, कैसे बच्चे स्कूल आए जाएं पैदल, कैसे लोग साइकिल से लोग यात्रा करें, क्योंकि साइकिल भी रिस्क है, खुले में कभी भी हमला कर सकता है। खास तौर से ग्रामीण लोग अपने क्षेत्र में, इस क्षेत्र में काम कैसे करें, किसान लोग कैसे अपने खेतों में काम करें?
किसान करी नहीं पाई रहे काम, वो दहशत में या खुद घर से नहीं निकल रहो, चारा नहीं बन पाई रहो, भूसा खाई रहे जानवर हैं।
हम्म,
हाँ, बहुत परेशान है, बहुत मुश्किल, बहुत मुश्किल है।
मुश्किल हो गया है जीवन। क्या कहेंगे सर?
अरे पाती तोड़े जाओ तो झपट लेता है, गन्ना बांधे जाओ तो झपट लेता है। हम लोग तो तंग हैं, कतई परेशान हैं।
और बाघ तो वैसे ही बाघ है, अगर दो चार किसान इकट्ठा भी जाएंगे तब भी उसका कुछ नहीं कर पाएंगे।
अरे भैया रात में यहाँ केमाड़ा बंद करके कमरा में पहुड़ी तहन।
हम्म
एक दिन आज थोड़ा खेत है हम पेशाब उठे हमके देखे वो डहकई पंचायत घर बना है हमारे देखने ओके पछुआ डहक रहो चुप्पे घूमे आन पहुड़ी रहन बंद करके।
हम्म हम्म हम्म
जेना मुश्किल है।
बताइए, जीना मुश्किल है, यानी कि कहीं पैदल भी आप लोग घूम नहीं सकते,
हाँ।
नहीं जी नहीं, पैदल कहीं नहीं घूम सकते, बहुत आतंक है शेर शेर का और फॉरेस्ट वाले जल्दी पकड़ते नहीं हैं ये लोग। आते हैं अभी ड्रोन कैमरा लेके आए थे, उनका कैमरा ही डाउन हो गया, तो कैसे पकड़ पाएंगे वो?
पकड़ ही नहीं पा रहे हैं, कैमरा डाउन हो। जी, क्या कहेंगे, खेतों में काम करना मुश्किल हो रहा है इसमें?
जी।
जी बहुत मुश्किल है यहाँ पर डर का माहौल बना हुआ है यहाँ पे है।
हम्म, डर का माहौल बना हुआ है।
जी। जी जी जी।
आप अब तो कोई भी ऐसा व्यक्ति नहीं है कि जो सोचेगा कि हम कम से कम मॉर्निंग वॉक कर लें या घूम लें, टहल लें या तैयारी कर लें,
जी नहीं टाल पा रहा, कोई नहीं टाल पा रहा।
कोई नहीं टहल पा रहा है।
ये खतरा बहुत है यहाँ पे चौबीस घंटा।
लैट्रिन बनी है तो बच जाते हैं न और लैट्रिन जाना मुश्किल रहा है।
बच्चों को हम्म हम्म
लैट्रिन बनी है इसे उसी में लैट्रिन जाते।
हाँ जी जी
बच्चों को स्कूल जाना दुर्लभ हो गया अब, ये पोजीशन रही।
हाँ
ना तो बच्चे पढ़ सकते हैं और ना तो कोई किसान अपने खेत पे काम कर सकता है।
हाँ।
यही अगर माहौल रहा तो हम
दादा, ये कब से सब चल रहा है, कितने महीनों से?
ये लगभग ढाई तीन महीने से खेल चल रहा है। अब वन विभाग बिल्कुल सोया पड़ा हुआ है, वो पकड़ना नहीं चाहते या।
अच्छा ये बताइए, इतने दिन कई लोग कई लोग जख्मी हो गए, कई मवेशी जख्मी हो गए और कई लोगों की मौत भी हो चुकी है, ऐसे में कितने बाघ और तेंदुए यहाँ पकड़े गए?
एक भी नहीं पकड़ा गया, एक भी नहीं पकड़ा गया।
नहीं, एक भी नहीं पकड़ा गया। और
वन विभाग की टीम घटने में काफी दिनों से आई लेकिन पकड़ नहीं पा रही है।
सुने हैं कि के साथ गन्ने के खेत हैं और आज जो सुबह जो खबर आई इस जगह से कि यहाँ पर कोई लड़का दौड़ते हुए जा रहा था, तैयारी कर रहा था, किसी लड़की ने देखा कि उसको एक बाघ जो है खींच के ऐसे ही ले गया। कहा जा रहा है कि जो वो लड़का था वो उसकी चप्पल है और ये चप्पल पूरी तरह से टूटी हुई है। हालांकि वन विभाग की टीम आई, चूंकि यहाँ के लोगों ने जब सूचना दी तो वन विभाग की टीम आती है, उसको यहाँ पर ना तो कोई सुराग मिलता है, ना ही कोई यहाँ पर पंजों के निशान मिलते हैं, साथ ही किसी तरह का कोई आहट भी नहीं मिलता है और ना ही तो शव मिलता है। ड्रोन भी चलाया गया, यहाँ पर ढूंढा भी गया, सर्च भी किया गया, लेकिन कुछ मिलता नहीं है। लेकिन ग्रामीणों का कहना है कि यहाँ पर आज सुबह जो घटना हुई थी आ, उसमें उससे काफ़ी इनके अंदर डर है, भय है, है। और आप देखिए कि यहाँ पर लाठी लोग के जो गांव के लोग हैं, कोटवारा के गांव के लोग या अगल बगल गांव के लोग यहाँ पर इकट्ठा हुए हैं। हम इनसे जानना चाहेंगे कि भैया ये बताइए, जो सुबह जो आ, एक बात आई कि एक लड़के को खींच के ले गया बाघ, उसमें कितनी सच्चाई है?
नब्बे परसेंट।
नब्बे परसेंट सच्चाई है।
वन विभाग क्या इसको मान रहा है?
वन विभाग बिल्कुल नहीं मानना इसको है।
क्या कहेंगे दादा?
वन विभाग मानने को तैयार नहीं, लेकिन ये सौ परसेंट सत्य है। और हाँ क्यों ये घटना सौ परसेंट सत्य है?
सौ परसेंट सत्य है ये घटना।
क्योंकि ना तो बच्ची झूठ बोल सकती है और ना तो यहाँ के काश्तकार हम लोगों को झूठ बोले कि क्या जो इससे पहले कई बार पंजे मिले, इसके निशान मिले, इधर उधर लोगों ने देखा।
हाँ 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 हाँ
अब दहशत पहले से ही थी। अब जैसे रोड है, रोड पे निकलना तो है, बच्चों को स्कूल जाना है, अपने जो गरीब आदमी हैं उनको रोजगार
हम्म हम्म वो लड़का कहाँ था, किसके घर का था, कुछ पता चला?
ये कुछ पता नहीं कि बस उस लड़की ने देखा, उसको पकड़ के खींचा, बस लड़की एकदम बेहोश हो गई।
कुछ पता नहीं चल पा रहा है।
लड़की बहुत ही डरी हुई, सहमी हुई है।
लड़की क्या पढ़ने जा रही थी?
लड़की पढ़ने जा रही थी, पास गांव कपराहा की थी।
हाँ
ये बताया जा रहा है कि
मनोज
लगभग कक्षा बारह की छात्रा थी।
हाँ हाँ,
हाँ, ग्यारह या बारह की छात्रा थी।
मतलब पंद्रह सोलह साल की रही होगी लड़की। जी, क्या कहेंगे भाई साहब आप, मतलब ये जो खबर है क्या सही है ये?
हाँ बिल्कुल सही है क्योंकि यहाँ पर इससे पहले भी कई लोग देख चुके हैं कि यहाँ पर तेंदुआ दिखाई पड़ा है।
हम्म हम्म
कई बार रात में लोग निकले हैं तो यहाँ रोड पे भी बैठा हुआ दिखाई पड़ा है। लेकिन।
यहाँ वन विभाग की टीम आई थी,
आई थी लेकिन उनको सो नहीं किया, ना, ना कुछ नहीं मिला।
कुछ कुछ मिला नहीं उनको। हाँ, ड्रोन वगैरह उड़ा था
हाँ ड्रोन उड़ा था।
ड्रोन उड़ा, बस ड्रोन में ये बताते में डाउन
हाँ बस वो
जी,
हो गया, ड्रोन उनका डाउन हो जाता है।
बॉडी नहीं मिली यहाँ पे,
हाँ, तीन घंटे बाद आई।
बॉडी नहीं मिली है।
नहीं, बॉडी नहीं मिली। और ड्रोन उड़ाया, ड्रोन ड्रोन उड़ाया सर, वो डाउन हो गया ड्रोन।
तो क्या कहना है वन विभाग का? हाँ हम्म
और वो लोग ज़्यादा हस्तक्षेप नहीं करते हैं फॉरेस्ट वाले, क्योंकि मेरा गांव है बगल में कपराहा, मेरे गांव की लड़की थी, मनोज एक लड़का है हमारे पास में घर में, उसकी लड़की थी।
अच्छा अच्छा,
हाँ, वो सर इतना डरी है, वो कुछ बोल ही नहीं पा रही है।
क्या लड़की अब बातचीत कर रही है, बोल रही है? कुछ बोल नहीं पा रही है।
हाँ, तो डरी है जी, अब बात कर रही है, लेकिन अपने आंखों से सर बड़ी लड़की है, पढ़ने आती तो वो झूठ तो बोलेगी नहीं, झूठ तो बोलेगी नहीं वो।
जी जी जी, लेकिन उसने अपने आंखों से देखा है। जी जी जी, हम्म, बड़ी बात है कि लड़की बड़ी थी, झूठ नहीं बोलेगी।
ये लोग।
क्यों दादा?
जी।
ये जो घटना हुई यहाँ पर किसी के हाथ कुछ नहीं लगा, बाद में जब वन विभाग टीम आती है और बॉडी का कुछ पता नहीं है,
कुछ भी नहीं लगा सर। बॉडी का भी पता नहीं।
गन्ने में ढूंढा नहीं पर लगेगा क्या? गन्ने में ना तो ड्रोन वगैरह
मतलब ठीक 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 से सर्च नहीं किया गया।
जब गन्ने में किसी को घुसने नहीं दिया गया, खाली अपने अधिकारी लोग घुसे, वो ज- और उनका कैमरा डाउन हो गया, बस चले गए। अब यहाँ बुझो हम लोग रोज देखते हैं, इधर से उधर क्रॉस करता है, हम लोग जानवर खेतों में नहीं आते हैं, सब जानवर गन्ना खा रहे हैं, कुछ हो रहा, कुछ हो रहा, हम लोग बहुत डरे हुए खुद लोग हैं।
हम लोग अपनी फसल नहीं रखा पा रहे हैं
तो अब यहाँ पे रात में सोना और दिन में काम करना मुश्किल हो रहा है।
न, बहुत मुश्किल है, रात में सोने में भी भय लगता है और कि काश्तकार की बिल्कुल खेती चौपट हुई जा रही है।
जब यहाँ पर बाघ है तो रात में गश्त भी नहीं हो सकता, क्योंकि डर का माहौल रहेगा, पता नहीं किसको लेके चला जाए। क्यों गश्त इकट्ठा तो हो नहीं सकता, क्योंकि बाघ है तो किसी को भी हमला कर सकता है किसी पर।
जी कर सकता है बिल्कुल, गश्त बिल्कुल होती ही नहीं साहब।
हाँ, सब लोग अपने घरों में बैठे होंगे
जी।
जी डर के मारे सारे लोग घर में बैठे हैं।
डर के मारे।
मजदूर बेचारे मजदूरी तक नहीं कर पा रहे हैं। हाँ, मजदूर क्योंकि मजदूर को कोई ना कोई रोजगार जो है, सुबह की मीटिंग में अगर वो निकलता उसे तो इतना डर भय लगता है कि हम नहीं निकल पाए।
कि पैदल अगर हम जाएंगे आएंगे तो हमला हो सकता।
हाँ, कोई नहीं हमला हो सकता है।